लब्यवेवस्ता अध्याय पीस प्रांदंड के योग्य भाती भाती के पापों का वर्नन फिर यहोवाने मूसा से कहा कि इसराइलियों में से वा इसराइलियों के बीच रहने वाले परदेशियों में से कोई क्यों नहों जो अपनी कोई संतान मोलेक को बलिदान करे वह निष्च मार डाला जाए और जनता उसको पत्थर वाह करे और मैं भी उस मनुष्य के विरुद्ध होकर उसको उसके लोगों में से इसकारन नाश करूँगा, कि उसने अपनी संतान मोलेक को देकर मेरे पवित्र स्थान को अशुद्ध किया, और मेरे पवित्र नाम को अपवित्र ठहराया, और यदि कोई अपनी संतान मोलेक को बलिदान करे और जनता उसके विशे में आनाकानी करे और उसको मार न डाले, तब तो मैं स्वयम उस मनुष्य और उसके घ्राने के विरुद्ध होकर उसको और जितने उसके पीछे होकर मोलेक के साथ विभिचार करे, उन सभो को भी उनके लोगों के बीच में नाश करूँगा, फिर जो प्रानी ओजहो वा भूत साधने वालों की ओर फिरके और उनके पीछे होकर विभिचारी बने, तब मैं उस प्रानी के विरुद्ध होकर उसको उसके लोगों के बीच में से नाश कर दूँगा, इसलिए तुम अपने आपको पवित्र करो, और पवित्र बने रहो, क्योंकि मैं तुम्हारा परमेश्वर यहवा हूँ, और तुम मेरी विधियों को मानना और उनका पालन भी करना, क्योंकि मैं तुम्हारा पवित्र करने वाला परमेश्वर यहवा हूँ, कोई क्यों नहों, जो अपने पितावा माता क उसने अपने पितावा माता को शाब दिया है, इस कारण उसका खुन उसी के सिर पर पड़ेगा। वह जो अपने पिता ही का तन उगाडने वाला ठहरेगा। सो इसलिए वे दोनो निश्च मार डाले जाए, उनका खुन उन्ही के सिर पर पड़ेगा। और यदि कोई अपनी पतोह के साथ सोए, तो वे दोनो निश्च मार डाले जाए, क्योंकि वे उल्टा काम करने वाले ठहरेंगे। और उनका खुन उन्ही के सिर पर पड़ेगा। तीनो के तीनो आग में जलाए जाए, जिससे तुम्हारे बीच महापाप न हो। फिर यदि कोई पुरुष पशुगामी हो, तो पुरुष और पशु दोनो निश्च मार डाले जाए, और यदि कोई स्त्री पशु के पास जाकर उसके संग कुकर्म करे, तो तु उस त्री को और पशु दोनो को घात करना। वे निश्च मार डाले जाए, उनका खुन उन्ही के सिर पर पड़ेगा, और यदि कोई अपनी बहिन का, चाहे उसकी सगी बहिन हो, चाहे सवतेली, उसका नगनतन देखे, और उसकी बहिन भी उसका नगनतन देखे, तो यहाँ निंदित बात है, वे दोनो अपने जाती भा उगाडने वाला ठहरेगा, उसे अपने अधर्म का भार स्वयम उठाना पड़ेगा, फिर यदि कोई पुरुष किसी कृतुमती स्त्री के संग सोकर उसका तन उगाड़े, तो वह पुरुष उसके रुधीर के सोते का उगाडने वाला ठहरेगा, और वह स्त्री अपने रु उफी का तन न उघाडना, क्योंकि जो उसे उघाड़े वह अपनी निकट कुटुम्बिनी को नगन करता है, इसलिए उन दोनों को अपने अधर्म का भार उठाना पड़ेगा, और यदि कोई अपनी चाची के संग सोए, तो वह अपने चाचा का तन उघाडने वाला ठहरेग इसलिए वे दोनों अपने पाप के भार को उठाए हुए निर्वश मर जाएंगे, और यदि कोई अपनी भावजी वा भयाहू को अपनी पत्नी बनाए, तो इसे घिनवना काम जानना, और वह अपने भाई का तन उघाडने वाला ठहरेगा, इस कारण वे दोनों निर्वश रहेंगे, तुम मेरी सब विधियों को और मेरे सब नियमों को समझ के साथ मानना, जिससे यह नहों कि जिस देश में मैं तुम्हें ले जा रहा हूँ, वह तुमको उगल देवे, और जिस चाति के लोगों को मैं तुम्हारे आगे से निकालता हूँ, उनकी रीति रस्म पर न चलना, क्योंकि उन लोगों ने जो ये सब को कर्म किये है, इसी कारण मुझे उनसे ग्रुना हो गई है, और मैं तुम लोगों से कहता हूँ कि तुम तो उनकी भूमी के अधिकारी होगे, और मैं इस देश को जिसमें दूध और मधु की धाराय भाईती है, तुम्हारे अ तुम शुद्ध और अशुद्ध पश्यों में और शुद्ध और अशुद्ध पक्षियों में बेद करना, और कोई पश्यों वा पक्षि वा किसी प्रकार का भूमी पर रहिंगने वाला जीवजन्तु क्यों नहों, जिसको मैंने तुम्हारे लिए अशुद्ध ठहराकर व और मैंने तुमको और देशों के लोगों से इसलिए अलग किया है कि तुम निरंतर मेरे ही बने रहो। यदि कोई पुरुष वस्त्री ओजाई वभूत की साधना करे तो वह निश्च मार डाला जाए। ऐसों का पत्थर वह किया जाना उनका खून उनही के सिर पर पड़ेगा झाला जाए।